Hello friend, good morning. आप सब कैसे हो? मैं Preeti dhote, प्रीति चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड, आज मेरे हस्बैंड का लौकी के कोफ्ते खाने का मन था, तो मैंने उनसे कहा कि बिना प्याज लहसुन और अदरक के लौकी के कोफ्ते कैसे बन सकते हैं। घर में तो ना प्याज है, ना लहसुन है, ना अदरक है, ना उसके बगैर सब्जी कैसे बनेगी। पर मेरे हस्बैंड ने जिद पकड़ ली, आज मुझे खाना है तो लौकी के कोफ्ते ही खाना है। रोज़ तुम यूट्यूब पे जो अलग-अलग वीडियो बना के डालती हो ना, आज मुझे भी कुछ बिना प्याज लहसुन अदरक के लौकी के कोफ्ते बना के तो खिलाना ही पड़ेगा। फिर मैंने भी ठान लिया कि आज इनको बिना प्याज लहसुन अदरक के कोफ्ते की सब्जी बना के ही खिलाऊंगी। उनने मुझसे और एक चीज़ और कही कि अगर तुम्हें अच्छा यूट्यूबर बनना है तो तुम्हें आज बिना प्याज और लहसुन अदरक की सब्जी बना के मुझे खिलानी ही पड़ेगी। तो मैंने कहा आप मेरे से चैलेंज कर रहे हो, अब मैं बना के ही खिलाती हूँ। चलिए फ्रेंड, अब, अब अपन बिना प्याज लहसुन अदरक के बगैर बनी कोफ्ते की सब्जी मैं आज बनाती हूँ। पहले मैंने ये लौकी को तल लिया था, छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए, फिर उसको मिक्सी के जार में पीस लिया। फ्रेंड, ये बिना कीसे लौकी है। इसको तेल में तलने के बाद मैंने इसको मिक्सी के जार में पीस लिया और फिर उसका पेस्ट बना लिया। अब मैंने इसमें एक कटोरी बेसन डाला है, लाल मिर्ची पाउडर डाला है और नमक डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली है, डेढ़ चम्मच के लगभग मैंने मिर्ची पाउडर डल-, डाला था और डेढ़ चम्मच के लगभग ही नमक डाला हुआ है और एक चम्मच जीरा और थोड़ा सा गरम मसाला। अब मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ। धनिया पाउडर भी ऐड किया है मैंने। मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करते समय अगर बेसन अपने को ज़्यादा लगेगा तो जस, मैं इसमें और ऐड करूँगी बेसन। ये थोड़ा मुझे अभी गीला ही लग रहा था, ज़्यादा ही गीला है क्योंकि कोफ्ते थोड़े कड़क कड़क से बने तो अच्छे लगते हैं, तो इसलिए मैंने और थोड़ा सा बेसन ऐड किया था। ये देखिए पेस्ट बनके तैयार है। अब मैंने इसके गोल गोल लड्डू जैसे कोफ्ते बनाए हैं। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है, उसमें तेल गरम किया है। तेल गरम होने पे मैंने एक एक कोफ्ते छोड़ दिए हैं उसमें। मैं पहले इसको तल लेती हूँ, थोड़ा सा हल्का ब्राउन होने देती हूँ। इसको धीमे आंच पे तलना तो अंदर से कच्चे नहीं रहेंगे और अच्छे से पक जाएंगे। धीमी धीमी आंच पर इसको होने देती हूँ और थोड़ा थोड़ा इसको पलटाते रहना पड़ेगा कि चिपके ना।
देखिए फ्रेंड, ये थोड़ा कलर चेंज कर रहा है। थोड़ा और हो इसको अच्छे से होने देते हैं। अभी कहीं कहीं से सिकाया नहीं है और कहीं कहीं से सिका रहा है। ये देखिए फ्रेंड, ये ये पक चुके हैं। ये ब्राउन कलर के हो चुके हैं। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, मैं अंदर से काट के भी दिखाती हूँ। ये अच्छे से अंदर से भी पक चुके हैं और कितने सॉफ्ट भी लग रहे हैं। अब जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि मैं बिना प्याज, लहसुन और अदरक की ये सब्ज़ी बना रही हूँ तो उसके लिए मैंने पहले एक कढ़ाई ली है, उसमें एक गिलास पानी डाला है और आधी कटोरी इसमें धनिया लिया हुआ है, खड़ा धनिया है। अब थोड़ा सा मैंने इसमें जो अपने बेसन बनाते हैं चने की दाल, वो चने की दाल ली हुई है और थोड़ा सा इसमें चावल लिया हुआ है, तीन चार खड़ी लाल मिर्ची ली है और दो टमाटर भी इसमें ऐड कर दिए हैं। और यहाँ पे मैंने कुछ काली मिर्च और लौंग और खड़ी इलायची ये सब भी उसमें ऐड कर दिया है। अब मैं इसको एक उबाल आने तक पकने दूँगी। थोड़ा सा टमाटर को अपन पलटा देंगे, क्योंकि टमाटर दोनों तरफ़ से सिकना चाहिए। अब वो हो चुका है। अब मैं इसको छलनी के थ्रू पानी इसका नीचे निकाल लूँगी। और इसमें इसको निकाल लिया है मैंने। इसमें दाल चिपक गई थी, इसलिए मैं वैसे कर रही थी। टमाटर को अलग निकाल लिया है और ये जो अपन ने मसाले भूजे थे, उसे, उसका मैं पेस्ट बना लेती हूँ। अब यहाँ एक कढ़ाई लेती हूँ, कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालती हूँ। फिर एक कटोरी ली है, उसमें दो चम्मच के लगभग मैंने लाल मिर्ची पाउडर लिया हुआ है और डेढ़ चम्मच मैंने इसमें नमक डाला हुआ है। नमक स्वाद अनुसार अपना ले सकते हैं। और एक चम्मच हल्दी हल्दी पाउडर डाला हुआ है, धनिया पाउडर डाला हुआ है और गरम मसाला इसमें ऐड किया है। अब इधर तेल हो चुका है, इसमें मैंने थोड़ा जीरा ऐड किया है। अब मैं इसमें थोड़ा पानी मिक्स कर दूँगी जो मसाले कटोरी में ली थी। और चम्मच से घुमा देती हूँ। और जो पेस्ट मैंने पीस के रखा हुआ था वो इसमें डाल दिया है तेल में। और अब मैं इसको चलाती हूँ।
यहाँ पे टमाटर का छिलका निकाल लिया है। फ्रेंड, मैं एक हाथ से वीडियो बनाती हूँ और एक हाथ से आ, काम करती हूँ, इसलिए थोड़ा बहुत ऐसा आता है, तो इसलिए आप उसको इग्नोर किया कीजिए। यह मसाला भुन चुका है और जो नमक मिर्ची पाउडर का जो घोल बनाया था वो सब इसमें मिक्स कर लेती हूँ। अब थोड़ी देर इसको पकने देती हूँ। इसको बिना प्याज लहसुन अदरक का ही पेस्ट बनाया है मैंने। इसमें कहीं पे भी अदरक प्याज और लहसुन का इस्तेमाल नहीं हुआ है। अब ये मसाला अच्छी तरह भुन चुका है, देखिए ऑयल छोड़ रहा है। और जो टमाटर मैंने छिलके निकाल के रखे थे मैंने उसको भी पीस लिया है, उसका पेस्ट बना लिया है। अब इसमें ऐड कर लेती हूँ और इसको धीरे धीरे चलने देती हूँ। धीमे धीमे आंच पे चलाती हूँ। देखिए फ्रेंड, बिना प्याज लहसुन की और अदरक की भी बहुत अच्छी सब्जी, और ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनी थी और बहुत ही अच्छी लगी थी। अब मैं इसमें दो ग्लास पानी ऐड कर देती हूँ क्योंकि हमारे यहाँ ग्रेवी वाली सब्जी चाहिए। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरा चैनल पसंद आता है तो like subscribe comment bell icon press कीजिए और फॉलो कीजिए मुझे। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं फ्रेंड, ऐसे कैसे चलेगा? आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। अब इसमें उबाल आ रही है। हम लोग बहुत मेहनत से आप लोग के लिए वीडियो बनाते हैं और हर चीज़ आप लोग के साथ शेयर करने की कोशिश करते हैं, और आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, लाइक नहीं करते, फॉलो नहीं करते, ऐसा मत कीजिए, कमेंट नहीं करते। आप लोग please comment follow bell icon press किया कीजिए। अब मैंने जो कोफ्ते बनाए थे उबाल आने पे इसमें छोड़ दिए हैं। अब इसके बाद भी मैं पाँच दस मिनट उसको चलने दूंगी, कोफ्ते डालने के बाद भी। ये देखिए फ्रेंड, सब्जी बनके तैयार है। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो like subscribe comment bell icon press कीजिए और ऐसे ही चैनल को देखने के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए और मेरा फुल वॉच कीजिए वीडियो।
और बताइए कि मेरी कोफ्ते की सब्ज़ी आप लोगों को कैसे लगी? और एक बार आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। फ्रेंड ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनी थी और बहुत ही अच्छी बनी थी। मुझे भी मैंने तो अपने हस्बैंड की फरमाइश पूरी कर दी है और उनको कोफ्ते की सब्ज़ी बहुत पसंद आई है। उनने भी कोफ्ते की सब्ज़ी बहुत पसंद की है। Thank you.